फ्रेंड्स नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम है रोबिन और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Robin fashion designer में। दोस्तों जैसा कि आपको पता कि वेडिंग सीजन शुरू हो चुका है और इसलिए आपके लिए दोस्तों मैं लेके आया हूँ एक स्पेशल video जो कि एक दुल है Dulhan ka blouse. तो दोस्तों आज आपको मैं बताऊंगा Dulhanka blouse कैसे बनाया जाता है। दोस्तों दो देखिए दुल्हन के ब्लाउज़ के लिए आपको छोटा सा मैं एक डेमो दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स जैसे कि आप दिख रहा होगा आज की video में हमने बनाया है ये वाला ब्लाउज़। इसमें देखिए आगे पीछे गला एक्चुअली क्या है, जो bridelblouse होते हैं उनमें आगे पीछे से गला अक्सर बना ही होता है और साइड में हम लगाते हैं चैन। ये देखिए साइड में इसमें हमने चैन लगाई है और आगे इसमें लगाया हमने इस तरह से pad और ये इसका गला है और इसमें एक अच्छा लुक देने के लिए डोरी और डोरी के पीछे हमने अटैच करें इस तरह से दोस्तों लटकन। तो फ्रेंड्स साथ ही साथ आपको मैं ये भी बता दूं जो pad किस तरह से लगाए जाते हैं। Pad लगाने के वैसे तो बहुत सारे फार्मूले हैं, आ, हमने एक स्पेशल video भी बना रखी है कि ब्लाउज़ में padkaiselagayen, आपको उस video का लिंक भी आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों इसमें जिस तरीके से मैंने pad लगाए इसमें मैंने प्लेट्स लगा के ही प्लेट, pad लगाए हैं, क्योंकि इस तरह से अगर हम pad लगाते हैं तो बिल्कुल भी किसी तरीके से इसमें झोल नहीं आता। और दोस्तों ये देखिए पूरा का पूरा हमने इस ब्लाउज़ को बना लिया है। तो ये ब्लाउज़ किस तरह से बनता है दोस्तों आज की video में आपको यही सीखने को मिलेगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की video और सीखते हैं कुछ नया। फ्रेंड्स ये है bridelblouse. Bridelblouse की आपको स्पेशलिटी बताता हूँ क्या होती है। फ्रेंड्स bridelblouse जिस तरह से देखिए आप देख रहे होगे इसमें एक गला आगे बना पड़ा है, ये पीछे बना पड़ा है। इसमें क्या होता है कि पतली से पतली दुल्हन से लेकर जो हैवी साइज़ की थोड़ी अगर हेल्दी भी दुल्हन होती है उस हिसाब से इसमें work आता है। ये जो गले के अक्सर जो चौड़ाई होती है ये देखिए ये लगभग इतनी ही इसमें होती है, यानी कि साढ़े सात इंच। अगर किसी को गले की चौड़ाई कम करनी हो तो इस गले की चौड़ाई कम करने के लिए बीच में इस तरह सिलाई लगा के आप गले की चौड़ाई भी कम कर सकते हो। जैसे कि इस गले की जो चौड़ाई हमने रखनी है वो रखनी है छः इंच। ये देखिए ये साढ़े सात है, इसको छः इंच में हम कम करके वो कैसे करेंगे वो मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों ये पीछे का गला, ये आगे का, और ये इसकी बाजू हो गई। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम करते हैं इसकी कटिंग। कटिंग के लिए पहले आपको करना पड़ेगा अस्तर पे इसकी कटिंग। तो दोस्तों ये है इसका अस्तर। अब मैं पहले इसकी आपको कटिंग बता दूँ अस्तर पे किस हिसाब से इसकी कटिंग हम करेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए अस्तर है और अस्तर को इस तरह से कर रखा है मैंने डबल। अब ये देखिए दोस्तों इसमें मैंने ऑलरेडी मार्क लगा लिए हैं। मैं आपको बताता हूँ किस तरह से मैंने इसमें मार्क लगाए। सबसे पहले मैं इसका काट रहा हूँ पीछे वाला भाग। तो दोस्तों ये देखिए ये जो निशान मैंने लगाया है यानी कि इतना तो ये नीचे से फोल्ड हो जाएगा। इस ब्लाउज़ की जो लंबाई है वो है सिर्फ तेरह इंच। ये देखिए दोस्तों तो तेरह की जगह मैंने साढ़े तेरह इंच पर निशान ये वाला लगाया है क्योंकि आधा इंच इसमें ऊपर मार्जिन में चला जाएगा। इस जगह से दोस्तों जो आपको शोल्डर रखना है वो रखना है बारह इंच, क्योंकि पीछे से गला काफ़ी डीप है। और इस तरह से आपको जो मीडियम साइज़ के लिए अगर गला रखना हो तो आप इस जगह से छः इंच आप रख सकते हो। और जितना भी आपको ये तीरा होता है इसका शोल्डर होता है, जैसे यहाँ से मैंने छः इंच रखा है तो आपको आधा इंच फालतू लेके इधर से चलना है। बाकी फुल डिटेल के लिए आप, आपको हमारे चैनल पर video मिल जाएगी कि आर्म होल या फिर जो शोल्डर होता है उसका नाप किस तरह से लिया जाता है, कैसे उसकी कटिंग की जाती है। जनरली दोस्तों इस जगह से यही नाप होता है। गला अगर आपका डीप है तो छः इंच आपको इधर से रखना है और आधा इंच बढ़ाते हुए साढ़े छः आपको इधर से लेना है। इस तरह से एक निशान इधर लगाएं और एक निशान मैंने ये लगा दिया।
इसके बाद दोस्तों जो इसका मैं आपको मेजरमेंट बताता हूँ, इसकी जो ब्रस्ट साइज़ है, ये जो जिस दुल्हन का मैं ब्लाउज़ बना रहा हूँ काफ़ी पतली दुबली है, उसका ब्रस्ट साइज़ सिर्फ तीस इंच है। तो ये देखिए तीस का आप चौथा हिस्सा करेंगे तो बनेगा साढ़े सात। तो दोस्तों आपको इस तरह से नहीं करना, आपका जो मैं ऑलरेडी हमारी जो वीडियो है ब्लाउज़ की किस तरह से कटिंग होती है मैं उसमें अपलोड कर रखी है, मैं आपको पता लग जाएगा कि ब्लाउज़ की कटिंग कैसे होती है। तो जिसमें दोस्तों मैंने बता रखा है, जब भी आपने ब्लाउज़ की कटिंग करनी है, जो भी बॉडी का नाप होता है, इसका जो ब्रस्ट का जो साइज़ है वो है तीस, तो ये तो बॉडी नाप है, बट आपको उसमें दो इंच लूजिंग लेके चलना होता है, क्योंकि अगर फिक्स नाप से हम उसकी कटिंग कर देंगे तो इतना टाइट हो जाएगा वो पहने पहना ही नहीं जाएगा। तो इसके लिए फ्रेंड्स तीस इंच है इसका ब्रश साइज़, तो तीस में आप दो इंच एक्स्ट्रा ऐड करें, तीस में दो ऐड करने पर होता है बत्तीस, यानी कि जो बत्तीस इंच का इसका जो साइज़ बनेगा उसका आपको चौथा हिस्सा करना है। तो देखिए बत्तीस का जो चौथा बनेगा वो बनेगा आठ इंच। ये देखिए इस इस तरह से मैंने आठ इंच पे एक निशान लगा दिया है, यानी कि जो सिलाई हमने लगानी इस जगह पे लगेगी। इसके अलावा दो इंच आपको एक्स्ट्रा मार्जिन रखना होता है। ब्लाउज़ में कमर में कभी भी लूजिंग नहीं दी जाती। कमर इनके चौबीस इंच यानी ट्वेंटी फोर इंच इसकी कमर है। तो ये देखिए चौबीस का जो चौथा हिस्सा होता है वो होता है छः इंच। ये छः इंच पे निशान लगा दिया कि मैंने। इसमें पीछे की तरफ प्लेट्स डलती हैं, प्लेट्स के लिए आपको एक से सवा इंच के करीब एक्स्ट्रा मार्जिन लेना होता है और वही इसमें इस निशान से इस निशान पर सिलाई लग जाएगी और ये दो इंच मैंने एक्स्ट्रा इसमें ले लिया है। तो इस तरह से दोस्तों मैंने पीछे वाले भाग में ये जो है मार्किंग कर ली है। तो पहले सबसे पहले हम कटिंग करेंगे पीछे वाले पार्ट की। ये देखें इस जगह से ये जो निशान लगाया मैंने, यहाँ से आपको सवा इंच के करीब इधर से सवा या फिर एक इंच के करीब इधर से आपको गोलाई देनी होती है। पीछे वाले पार्ट की कटिंग करने के बाद फ्रेंड्स कुछ नहीं करना, आपको इसी तरह से इसको रख लेना है सीधा का सीधा, और सिर्फ पीछे वाला जो भाग आपका कटेगा ये देखिए यहाँ से आपको आधा इंच एक्स्ट्रा लेकर चलना होता है, चाहे सूट हो चाहे ब्लाउज़ हो, आपको उधर से आधा इंच एक्स्ट्रा लेकर चलना ही होगा। अब इसकी कटिंग आप इस तरह से करें, सिर्फ इस तरफ जो साइड वाला पार्ट है इधर से आप इसको आधा इंच बढ़ा लें। आगे और पीछे वाले पार्ट की कटिंग करने के बाद फ्रेंड्स इसमें क्या करना होता है, आपको ये जो शोल्डर वाली जगह होती है यहाँ से हल्का सा आधा इंच के करीब इस तरह से डाउन करना होता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स, ये तो इसका बैक पार्ट है, ये वाला जिसमें मैंने निशान लगाए थे। इस जगह आप इसमें इस तरह से जो हमारे पीछे प्लेट्स डलेंगी, प्लेट्स के लिए आपको जनरली ये जो दूरी होती है साढ़े तीन इंच लेनी होती है। बाकी जो प्लेट्स होती हैं आप चार सवा चार इंच के करीब इस तरह से प्लेट इसमें लगा सकते हो। ये जो मैंने निशान लगाया है इस तरह से इसमें प्लेट्स हम डालेंगे। तो ये तो हो गए फ्रेंड्स इसकी प्लेट्स, पीछे वाला भाग। अब जो फ्रंट वाला पार्ट है इसकी हम जो आर्म होल के आगे से कटिंग होती है इस तरह से लगभग आधा से पौना इंच के करीब आपको आर्म होल आगे से इसका कटिंग करनी पड़ती है। और इसमें भी आप इसी तरह से ये देखिए साढ़े तीन इंच की दूरी इधर से रखते हुए एक प्लेट लगानी है आपको सीधी। और ये मैंने मार्किंग इस पर लगा दिए हैं प्लेट्स के लिए। ये सारी की सारी डिटेल्स दोस्तों आपको हमारी एक वीडियो है उसमें मिल जाएगी किस तरह से प्रॉपर तरीके से ब्लाउज़ की कटिंग होती है। आज का जो मेरा मेन मकसद है वो आपको ये बताना है कि bridalblouse की कटिंग कैसे की जाती है और कैसे इसकी stitching की जाती है। bridalblouse अक्सर आगे पीछे वर्क होता है, इसलिए ये बिना बेल्ट के ही बनता है, इसलिए इसको मैंने बिना बेल्ट का ब्लाउज़ इसको मैंने काटा है। आप ये देख सकते हैं इसमें मैंने प्लेट्स के भी निशान लगा लिए हैं। और फ्रेंड्स फ्रंट और बैक की कटिंग करने के बाद अब मैं इसकी बाजू की कटिंग करूँगा। फ्रेंड्स ये देखिए स्लीव्स किस तरह से कटिंग होगी इसकी। इसकी आगे से देखिए मैंने जो निशान लगा रखा है इतना ये फोल्ड हो जाएगा। स्लीव्स की जो लंबाई है वो है पाँच इंच, तो पाँच की जगह आपको साढ़े पाँच लेना है, आधा इंच एक्स्ट्रा, क्योंकि आधा इंच ऊपर इसमें मार्जिन में चला जाएगा। आगे से जो इसकी गोलाई है दोस्तों वो है नौ इंच, तो नौ का आधा होता है साढ़े चार, ये साढ़े चार पर निशान लगा दिया। इसके अलावा ये एक्स्ट्रा मार्जिन है। फ्रेंड्स इस जगह से जो हम डाउन के लिए लेते हैं वो लेते हैं तीन इंच, ये तीन इंच पर निशान लगा दिया मैंने। और इस जगह से आपको ये जो गोलाई है इस तरह से करनी है और इस गोलाई पे आप कर लें कटिंग। फ्रेंड्स अब आप ये सोच रहे होगे कि ये जो आर्म होल है किस तरीके से निकाला है। दोस्तों बिल्कुल आसान फार्मूला है, कुछ भी नहीं करना आपको। जो भी आपका ये जो आगे से बॉटम होता है, जैसे मोरिस की नौ इंच, नौ इंच है, साढ़े चार लिया है, तो यहाँ से आप डेढ़ या पौने दो इंच एक्स्ट्रा रखें तो आपका आर्म होल फिक्स ही आएगा। आपको अभी मैं इसका जो है करके दिखा देता हूँ। पहले इसकी मैं कटिंग करके दिखाऊँ आपको फ्रंट वाले पार्ट की। ये बाजू का जो फ्रंट वाला पार्ट है उसमें मैंने आर्म होल की छटाई कर दी है। अब फ्रेंड्स ये जो आर्म होल किस तरह से फिक्स आएगा ये भी मैं आपको बताता हूँ। आपको करना कुछ भी नहीं है। इसके सब इस सब्जेक्ट पर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है कि आर्म होल की कटिंग कैसे करें जिससे कि आपकी बाजू बिल्कुल फिक्स आए। ये देखें फ्रेंड्स, ये जो इसका आर्म होल है, हमें पता है जो ये सिलाई लगेगी इस तरह से लगेगी, तो ये जो आपका आर्म होल है बिल्कुल फिक्स इसके अंदर आ जाएगा। ये देखें दोस्तों, आधा इंच इसमें चला जाएगा ऊपर सिलाई में, और ये जो सिलाई होगी आपकी इस जगह पर आएगी। अब जब आप इसको देखोगे तो ये बिल्कुल फिक्स ही आएगा। तो फ्रेंड्स ये तो था इसकी कटिंग का फार्मूला जो मैंने अस्तर की में कर दिया है। अब मैं आपको बताऊंगा इसकी जो कटिंग है, इसका जो मेन पार्ट है ऊपर वाला, उसमें कटिंग इसकी हम कैसे करेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, पहले में मैं कटिंग करूँगा वो मैं करूँगा पीछे वाले भाग की। अगर आपको गला पूरा रखना हो तो जितना भी इसके गला है, मान लो किसी को गला ब्रॉड चाहिए तो कुछ भी आपको एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, पहले हम कटिंग करेंगे इसके पीछे वाले भाग की। तो कैसे कटिंग करनी है, अगर गला किसी को पूरा चाहिए वो मैं आपको बता ही चुका हूँ, तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना, बट हमें गले की चौड़ाई कम करनी है क्योंकि काफ़ी दुबली पतली दुल्हन है। अगर पूरा इतने गला इसका मैंने चौड़ा बना दिया तो ये गला उसका बिल्कुल भी टिकेगा नहीं, गला इसका बार बार गिरेगा। तो पहले गले की हम चौड़ाई कम करेंगे। उसके लिए क्या करना है, आपको इस तरीके से देखें इसको रखना है, इसका सेंटर से सेंटर मिला लें, वर्क से वर्क। ये देखें इसको मैंने मिला लिया है बिल्कुल हर जगह से। अब ये देखिए फ्रेंड्स, गला है जो ये ये गला लगभग साढ़े सात के करीब है, बट हमें गला रखना है छः इंच। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको इस जगह से ये तीन इंच पे एक निशान लगाना है। ये देखिए मैंने निशान लगा रखा है डार्क से, और इस तरह से इसको थोड़ा सा तिरछा लेकर जाना है, यानी कि इस जगह पर सिलाई लगा देंगे तो गले की जो चौड़ाई है वो अपने आप कम हो जाएगी ऊपर से। अब फ्रेंड इसको चाहे आप फोल्ड कर लें, जैसे मैंने कर लिया थोड़ा सा। अब करना क्या है आपको, ये जो आपको दिख रहा होगा ये जो निशान है, इस निशान से इसको नीचे रखना है इस तरीके से, और बस कुछ नहीं करना आपको, एज इट इज़ इसकी इसी तरह से कटिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड्स इस तरह से कटिंग करने के बाद अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये वाला जो आपको दिख रहा है, ये जब हम stitching करेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कैसे इसको हम सिलाई लगाएंगे। तो ये तो मैंने काट लिया इसका पीछे वाला पार्ट्स। अब फ्रेंड्स मैं काटूंगा इसका आगे वाला पार्ट्स। आगे वाले पार्ट्स के लिए क्या करना है आपको, जैसे जिस तरह से आपने फ्रंट वाले की कटिंग करी, बैक की कटिंग करी है, सेम उसी तरीके से इसको इस तरह से पकड़ना है सेंटर से, वर्क से वर्क इसका मिला लें आपस में बिल्कुल। और इसकी भी आपको उसी तरीके से जो गोलाई है कम करनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, तीन इंच पर निशान लगाना है आपको, और इस तरीके से इसको नीचे से लगभग इतना छोड़ते हुए इसको रखना है। और ये जो कपड़ा है इसको थोड़ा सा फोल्ड कर लें, चाहे फोल्ड नहीं भी करेंगे तो इसको आपको थोड़ा इस तरफ रखना है और एज इट इज़ इस पर कटिंग आप कर लें। तो फ्रेंड्स फ्रंट और बैक की कटिंग करने के बाद बिल्कुल आसान है बाजू की कटिंग करनी। दोस्तों ये देखिए बाजू इसकी, आपको वर्क से वर्क मिलाना है इस तरीके से। ये जैसे मैंने इसका मिला लिया बिल्कुल, एक सेंटर में ये निशान आपको लगा लेना है और एक निशान आपको सेंटर में ये लगा लेना है। इस निशान से निशान को आपस में मिलाएं और ये देखिए ये जो एक्स्ट्रा है जहाँ तक ये वर्क है आपका वहाँ तक इसको रखें और बस इसी तरीके से बाजू की आप कर लें कटिंग। तो फ्रेंड्स ये देखिए बाजू कटिंग हो चुकी है। इस जगह थोड़ा सा कपड़ा कम है, इसके लिए हम छोटा सा एक यहाँ पर जोड़ काट लेंगे। जोड़ लगाने के बाद बाजू हमारी कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों ये तो हो चुकी है कटिंग। अब मैं बताता हूँ किस तरीके से हम करेंगे stitching.
तो फ्रेंड्स, ये है इसका आगे वाला पार्ट। अब इसकी कैसी stitching करनी है, सबसे पहले दोस्तों हम बनाएंगे इसका गला। गला बनाने के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया था, गला काफ़ी चौड़ा है। इस गले के पहले मैं चौड़ाई कम करूँगा। और ये देखिए, ये जो मैंने निशान लगाया हुआ था, इस पॉइंट से पॉइंट को मिला लेना आपको वर्क वाली जगह से। और ये जो निशान मैंने लगाया, इस निशान को आपको इस तरह से तिरछा लेकर जाना है और यहाँ पर बिल्कुल एक सीधी सिलाई लगानी है। वो सिलाई लगा के आपको मैं दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये सिलाई मैंने लगा ली है और सिलाई लगाने के बाद आप देख सकते हो ये गले के ऊपर से चौड़ाई कम हो गई है। अब सबसे पहले दोस्तों हम इसका गला ही बनाएंगे। उसके लिए क्या करना है, आपको बस इस तरह से इसको रख लेना है और ये जो इसका वर्क है इसके बिल्कुल जड़ में आपको एक सिलाई लगानी है और सिलाई लगाते साथ ये गला बन जाएगा। ये सिलाई बिल्कुल आपको इसके पॉइंट में इस तरह से लगानी है और इसको जब हम सीधा करेंगे तो आपको पता लगेगा किस हिसाब से मैंने इसका गला बनाया है। फ्रेंड्स, सिलाई लगाने के बाद अब आपको कर लेनी है इसकी कटिंग। कटिंग करने के बाद इसको आप इस तरह से उल्टा रखें, ये आपको सिलाई दिख रही होगी और इसमें आधा इंच के करीब आपको एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है, ये देखें। और जो भी इसकी जहाँ पर भी गोलाई है, गोलाई वाली जगह पे आपको इस तरह से कट लगाना है। अब फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरह से ये मैंने कट लगा ली है और कट लगाने के बाद ये जो आपका अस्तर वाला पीस है ये आपका अंदर चला जाएगा इस तरीके से। ये देखिए आगे का गला बना लिया है मैंने। अब इसमें दोस्तों हम लगाएंगे pad. pad किस तरह से लगाया जाता है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको दोस्तों छोटी सी एक जानकारी दे देता हूँ मैं। हालांकि ये जो ब्लाउज़ है ये काफ़ी हैवी ब्लाउज़ है, इसमें डबल अस्तर की ज़रूरत नहीं है। कुछ कपड़े बहुत पतले होते हैं, अगर हम उसमें pad हमें लगाना हो तो उसके लिए हमें डबल अस्तर यूज़ करना पड़ता है, बट इसमें हमें डबल अस्तर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको करना कुछ नहीं है। देखिए गला बनाने के बाद जो जिस भी साइज़ का आप बना रहे हो, ये देखिए दोस्तों ये जो pad है मेरे पास ये है तीस इंच इसके pad हैं, तो उसी साइज़ के आपको pad लेने हैं। मार्केट में आसानी से ये मिल जाते हैं। आपको करना कुछ नहीं होता। pad लगाने का जो फार्मूला ये होता है कि आपको शोल्डर वाली जगह से जिसका भी आप नाप ब्लाउज़ बना रहे हो, शोल्डर वाली जगह से आपको उसका जो ब्रश साइज़ नाप लेना है कि किस जगह पर उनके pad सेट आ रहे हैं। तो दोस्तों जब मैंने इनका जब नाप लिया था तो इनका जो ब्रश साइज़ था वो इस जगह से लेकर यहाँ तक आ रहा था आठ इंच। तो यानी कि हमें जो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो दूरी रखनी है आठ इंच। और इस तरीके से ये देखिए ये आठ इंच पे एक मैंने निशान लगा दिया है। और ये और ये जो बीच की दूरी है फ्रेंड्स ये आपको दो इंच के करीब रखनी है। देखिए ये दो इंच की इसकी बीच की दूरी रखनी है और इस तरीके से आठ इंच इधर से नाप लेना है आपको। ये देखें फ्रेंड्स, तो इस जगह हमने इसको pad को सेट करना है। और आपकी जानकारी के लिए दोस्तों मैं ये भी बता दूं, किसी का अगर ब्रश साइज़ हैवी है तो ये जो दूरी आठ की जगह साढ़े आठ या फिर नौ इंच भी हो सकती है, इसलिए आपको कोई डाउट नहीं रखना चाहिए। तो ये फ्रेंड्स ये तो था इसका pad का जो साइज़ मैंने आपको बताया किस तरीके से लगाया जाता है। अब इसे लगाना किस तरीके से वो मैं आपको बताता हूँ। इस जगह से आप पैड्स हटाएँ और इसको अस्तर को आप ऊपर की तरफ करें और इस पैड्स को आप इस तरह से रख लें।
अब आपको इस जगह से नाप लेना आठ इंच इधर से और आठ इंच इधर से, ये मेरा बिल्कुल सही आ रहा है। और ये जो सेंटर पॉइंट है, ये जो दूरी इसकी दो इंच मैंने बीच में से रख ली है, ये देखें दोस्तों। अब फ्रेंड्स करना क्या होता है, ये जो मैंने प्लेट्स के निशान लगाए थे ये मैंने केवल रफली निशान लगाए थे। पैडेड ब्लाउज़ में जब भी आपको pad लगाने हैं तो आपको पहले pad सेट कर लेने हैं, उसके बाद ही आपको निशान लगाने हैं। अब pad मैंने इस जगह सेट कर लिए हैं, तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैं निशान लगा रहा हूँ। ये देखें दोस्तों, एक निशान इधर, एक इधर, और ये जो है इतना तो नीचे से फोल्ड हो जाएगा। यहाँ से जो दूरी है लगभग आपको डेढ़ इंच के करीब रखनी है। ये देखें दोस्तों, इसी तरीके से यहाँ से ये जहाँ तक वर्क है यहाँ तक ये फोल्ड हो जाएगा और इस जगह से डेढ़ इंच की दूरी रखें। और सेम इसी तरीके से ये जो आर्म होल वाली जगह है यहाँ पर आप इस निशान लगाएं। ये प्लेट्स ज़रूरी होती हैं फ्रेंड्स, इसके बिना आपके pad सेट हो नहीं सकते। और एक प्लेट आप इसमें बीच में इस तरह से लगाएं। अब इन पैड्स को आपस में आप हटा लें इस जगह से। अब ये जो मैंने निशान लगाए हैं ये प्लेट्स के, इन प्लेट्स के निशान पर है जो आपको सिलाई लगानी है। सिलाई लगाते समय आपको ध्यान रखना है, ये जो निशान है जो मैंने लगाए, इस निशान से आपको लगभग आधा आधा इंच एक्स्ट्रा ही सिलाई लगानी है, उससे कम सिलाई आपको नहीं लगानी। इनको थोड़ा निशानों को मैंने बढ़ा दिया है। तो फ्रेंड्स अब मैं सबसे पहले ये जो प्लेट्स हैं, इन प्लेटों की कैसे सिलाई होगी वो मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स ये जो प्लेटों को मैंने निशान लगाए, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये एक दो एक दो ये और तीसरी, ये दो प्लेट्स होती हैं। ये प्लेटों का जो साइज़ होता है लगभग हमें आधा इंच मार्जिन लेना पड़ता है। बट जो नीचे वाली प्लेट्स होती है, आपको पता था जब हमने कटिंग करी थी तो उसके लिए हमने एक से सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था। तो ये वाली जो नीचे वाली प्लेट है ये थोड़ी भारी डलेगी, बाकी साइड की प्लेट आधा इंच की हमने डालनी है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम ये प्लेट्स पे सिलाई लगाएंगे। तो फ्रेंड्स मैं स्टार्टिंग कर रहा हूँ इस प्लेट से। देखें ये आर्म होल वाली प्लेट है। तो फ्रेंड्स ये देखिए साइड की प्लेट मैंने डाल दी है। अब मैं जो इसकी सेंटर की प्लेट है जो थोड़ी बड़ी डलेगी वो मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल सात प्लेट इसके अंदर मैंने लगा ली है। अब जिस हिसाब से ये मैंने प्लेट्स लगाई हैं सेम इसी तरीके से आपको जो ये वाला अंदर वाला पार्ट है इस पर भी प्लेट्स लगा लेनी है। इसके लिए क्या करना है आपको, ये देखिए ऑलरेडी जो निशान इसमें मैंने लगाई रखे थे, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले इसको सीधा करना है इस तरीके से ब्लाउज़ को। और ये जो प्लेट्स हैं आपको इस तरीके से नहीं लगानी, ये प्लेट आपको इस तरह से आप लगाओगे तो ये प्लेट की जो सिलाई आपको दिखेगी, इसलिए ये जो प्लेट्स हैं आपको अंदर की तरफ से इस तरह से लगानी है। ये देखें, ताकि जो निशान है या प्लेट से आपकी अंदर की तरफ जाएँ, जिससे कि बाहर की तरफ भी फिनिशिंग आए। तो फ्रेंड्स ये प्लेट कैसे लगेंगी, जैसे ये लगाई थी सेम उसी तरीके से आपको इस जो प्लेट के निशान है ये देखिए अंदर की तरफ लगा लें। वैसे लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि निशान ऑलरेडी लग रहे हैं, बस आपको इस तरह से पकड़ के अंदर की तरफ प्लेट से लगा लेनी है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, इसमें मैंने अस्तर में अलग प्लेट लगाई है और इसमें अलग प्लेट लगाई है। इस तरह से दोस्तों प्लेट लगाने के बाद आपको क्या करना है, इसे करना है सीधा। अब सीधा करने के बाद आपके जो भी पैड हैं, इन पैड को आपको इस तरह से सेट इसके अंदर करना है। कैसे, ये देखें, ये जो प्लेट्स लगाई थी हमने, इसको यहाँ पर रखना है और इसको इधर रखना है। इस तरह से इसको रखने के बाद अब जो पैड की स्थिति होगी वो पैड अपने आप उस जगह एडजस्ट कर लेगा। ये देखें फ्रेंड्स, ये जो प्लेट से लगाई थी हमने, इन प्लेट्सों के अंदर ये जो पैड है आपका इस तरह से सेट हो जाएगा। एक इधर लगा दिया पैड मैंने और एक जो पैड है आपका इस तरह से मैंने इसके अंदर फिक्स कर दिया है। ये बिल्कुल इसके अंदर पैड फिक्स हो गए। अब दोस्तों इस तरह से पैड जब आपके बिल्कुल फिक्स हो जाते हैं तो करना क्या होता है, आपको ये ऊपर वाला भाग को आप इस तरह से हटाएँ। अब बिल्कुल आसान है पैड को अटैच करना, आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ इस जगह इस तरह से इस पैड को नीचे दबाना है और यहाँ पर आपको सुई धागे से, मशीन से एक टाँका लगा देना है। सेम इसी तरीके से एक टाँका आपको इधर लगाना है और केवल एक सिलाई में ही आपका जो पैड है बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों सिलाई लगाने के बाद कैसा इसका लुक आएगा मैं आपको दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए, ये दो टाँके लगाए हैं सिर्फ मैंने और दो टाँके में ही इसका जो पैड है लग चुका है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये देखें, अब ये जो पैड आपके इस तरह से बिल्कुल इसके अंदर सेट हो गए हैं। अब आपको फ्रेंड्स इस जगह से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। ये देखें, इस जगह से आप कच्ची सिलाई लगाएंगे और नीचे वाला अस्तर इसके साथ अटैच करते हुए इसको थोड़ा सा खींचते हुए लेके जाएं और ये जो पैड है आपके इस तरीके से बिल्कुल फिनिशिंग के साथ एक सिलाई में आपका ये जो अस्तर और ये दोनों चीज़ें सेट हो जाएंगी और उसके बाद इसका जो लुक है इस तरीके से अंदर से आ जाएगा बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। अंदर भी गुम सिलाई है और आपकी कोई भी सिलाई इसके अंदर नज़र नहीं आ रही। तो फ्रेंड्स ये कच्ची सिलाई कैसे लगानी है मैं आपको बता देता हूँ। इस तरह से इस पैड को आपको सेट कर लेना है बिल्कुल जमाते हुए। ये जो इसमें जितने भी छोटे मोटे ये, कुछ झोल ना रहे, इस तरह थोड़ा इसको खींच के रखना है और नीचे वाले अस्तर को भी खींच के रखें। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इस तरीके से ये मैंने इसको अटैच कर लिया है। अब आपको एक सिलाई इसके गले में लगानी है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा ये कपड़ा जो है बाहर की तरफ निकल रहा है, ये कपड़ा बाहर की तरफ ना निकले। इसके लिए दोस्तों या तो आप किनारे पर सिलाई लगा लें या फिर थोड़ा सा इसमें गैप देते हुए हल्की सी सिलाई इसके जड़ में लगा लें। तो मैं आपको सिलाई लगा के दिखाता हूँ जिससे कपड़ा ये बाहर की तरफ हमारा नहीं निकलेगा। तो फ्रेंड्स इसमें मैं सिलाई लगा रहा हूँ बिल्कुल किनारे पर। तो फ्रेंड्स इस तरह से देखिए पैड लग चुके हैं, गला हमारा रेडी हो चुका है। मैंने यहाँ पे सिलाई भी लगा दी है, इससे कपड़ा बाहर की तरफ नहीं निकलेगा। अब जो भी आपको एक्स्ट्रा मार्जिन दिख रहा है इसकी आप कर लें कटिंग। तो फ्रेंड्स हमारा बिल्कुल रेडी है। फ्रेंड्स ये देखिए अब हम बनाएंगे इसका बैक। बैक के लिए क्या करना है, देखें आपको इसी तरह सिलाई लगानी है जैसे मैंने आपको बताई थी। ये इसमें मैंने मार्क कर दिए हैं, इस मार्किंग पर आपको सिलाई लगानी है और इसको इस तरह से रखते हुए जैसे मैंने फ्रंट को तैयार करा था उसी तरीके से आपको यहाँ पर सिलाई लगानी है। अंदर से मार्जिन काट लेना और आपका जो गला इस तरह से बन जाएगा।
तो फ्रेंड्स ये देखिए बैक पार्ट भी मैंने फ्रंट की तरह तैयार कर लिया है, बिल्कुल आसान होता है गले को पलट के बनाना। अब फ्रेंड्स आपको एक चीज़ बता दूँ, यहाँ से थोड़ा सा मैंने जो गैप रखा है इसलिए रखा है क्योंकि अगर मैं बिल्कुल इसके साथ इसको सिलाई को लगा देता हूँ तो ये जो स्पेस है बहुत कम हो जाता है और इसमें आधा इंच इधर सिलाई उसमें भी चला जाएगा आर्म होल में, तो ये चीज़ बहुत छोटी हो जाती है, इसलिए थोड़ा सा इसको मैंने बड़ा रखा है। तो फ्रेंड्स क्या करना है अब आपको, अब इसमें ये जो पीछे वाला पार्ट है आपको सिर्फ आधा इंच इतना सा फोल्ड करना है। आधा इंच फोल्ड करके यहाँ पर एक सिलाई लगानी है और सिलाई लगाने के बाद आगे का क्या प्रोसीजर है वो मैं आपको बताऊँगा। फ्रेंड्स ये सिलाई मैंने एक लगा ली है, ये सिलाई मैंने इसलिए लगाई है क्योंकि जब हम इसमें एक, एक कच्ची सिलाई लगाई जाती है वो इसमें हम नहीं लगाएंगे, क्योंकि कच्ची सिलाई लगाने के बाद इसका जो ये लुक है वर्क थोड़ा ख़राब हो जाता है। तो इसलिए केवल मैंने इतना ही फोल्ड करा है। और इसको इस तरह से फोल्ड करने के बाद अब आपको क्या करना है, ये आपको जो निशान दिख रहे होंगे इस निशान पर आपको इस तरह से पकड़ते हुए प्लेट्स यहाँ पर इस तरह से क्रॉस में प्लेट लगानी है। सेम इसी तरीके से जैसे हमने फ्रंट वाले पार्ट में प्लेट्स लगाई थी उसी तरीके से इसको आप इस तरह पकड़ें और यहाँ पर ये जो निशान लग रहा है इस निशान पे आप प्लेट्स लगा लें। तो फ्रेंड्स ये देखिए इसमें मैंने प्लेट्स लगा ली हैं और ये जो कपड़ा है हमारा इसको इस पर मैंने सिलाई नहीं लगाई क्योंकि यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। इस वजह से दोस्तों इसको केवल इतना ही फोल्ड रखा है मैंने और यहाँ पर तुरपाई आसानी से हो जाएगी। अब फ्रेंड्स इसमें रह गए हैं फिटिंग के निशान, उसके लिए क्या करना है आपको, ये देखिए इस तरह से बैक को रखना है। हमको पता है कि जो हमने जो इसका सीना जो तैयार करना है, ब्रस्ट जो तैयार रखनी है वो रखनी है तीस में दो जोड़ने के बाद हो गया था बत्तीस इंच और बत्तीस का दोस्तों आधा होता है सोलह। तो आप इस तरह से सोलह इंच पे एक निशान लगा लें। ये देखिए ये सोलह इंच पे मैंने निशान लगाया है और इस निशान को कभी भी सीधा यूँ नहीं लेकर जाना, हल्का सा आपको अंदर की तरफ लेकर जाना है। इससे क्या है कि जो आर्म होल में बिल्कुल भी झोल नहीं पड़ता, यानी कि सोलह इंच आपको इधर से लेना है और उसके बाद थोड़ा सा आधा इंच इधर से और आधा इंच अंदर से इसको कर लें। कमर में कोई भी लूजिंग नहीं दी जाती, कमर चौबीस है तो चौबीस का आधा होता है बारह। ये देखिए ये बारह इंच पे मैंने एक निशान लगा लिया है। तो ये तो दोस्तों बैक के मैंने निशान लगाए। तो दोस्तों ये देखिए इधर भी मैंने निशान लगा लिए हैं और इधर लिखा हुआ है मैंने सी। इस सी का मतलब है इस तरफ इसमें चैन लगेगी। इसमें क्या होता है, ये देखिए फ्रंट पार्ट है और हमेशा जो चैन लगती है वो राइट हैंड की तरफ ही चैन लगती है। तो फ्रेंड्स करना क्या है, ये निशान लगाने के बाद आपको इसके ऊपर से रख लेना है और इस निशान से इस निशान को मिलाते हुए आपको यहाँ तक सिर्फ दो इंच तक सिलाई लगानी है और जो नीचे वाले जगह है इधर चैन लगेगी, इधर आपको सिलाई नहीं लगानी। और इस वाले पार्ट में आपको इस निशान को इस निशान से मिलाते हुए ये देखिए ये जो कपड़ा है इसको इस तरह फोल्ड करना है आपको और नीचे वाले को भी इस तरह से फोल्ड कर लेना है और निशानों को आपस में मिलाते हुए एक सिलाई सीधी लगा लें इधर और इधर सिर्फ इतनी ही सिलाई आपको लगानी है। तो ये सिलाई लगाने के बाद कैसा लुक आएगा मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने अभी सिर्फ इस तरफ सिलाई लगाई है, इधर मैंने सिलाई इसमें नहीं लगाई है क्योंकि पहले हम इसमें लगाएंगे चैन। चैन किस तरह से लगाई जाती है वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए चैन लगाने के लिए पहले आपको सिर्फ और सिर्फ कपड़े पे इस तरह से सिलाई लगानी है। ये देखिए जो हमने मार्जिन लिया था एक्स्ट्रा, इस मार्जिन को इस तरह से पकड़े और यहाँ से जहाँ तक दो इंच पे सिलाई छोड़ी थी आपने, इस जगह से आपको नीचे चैन को रखते हुए ये देखिए इस तरह से दोस्तों आपको आधा इंच का मार्जिन रखते हुए इसमें सिलाई लगानी है।
इस जगह थोड़ा सा राउंड घुमाएं इसको और बिल्कुल आसानी से। सारे के सारे कपड़े को इस देखिए निशान लगा रखा है अपने, यहाँ से आपको रखें और एक पैर की सिलाई लगाएं। तो फ्रेंड्स ये देखिए केवल एक सिलाई में ही आसानी से चैन लग गई है और ये चैन काफ़ी लंबी थी, इसी फालतू जो इसकी चैन है इसकी इस जगह से हम कर लेंगे कटिंग। और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगी इसमें तुरपाई। और फ्रेंड्स ये जो नीचे एक्स्ट्रा जो निकल रहा है ये जो अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड हो जाएगा और इस जगह भी इस चैन को आप फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ इसको तुरपाई कर लेंगे दोनों तरफ से इस तरह से। तो फ्रेंड्स ये चैन लग गई है। अब चैन लगाने के बाद जो दूसरा वाला इसका हिस्सा ये वाला, इधर हम इस, इस तरह से सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इसको इतना फोल्ड करना है और नीचे से भी इसको इतना फोल्ड करते हुए सिलाई से सिलाई मिलाकर सीधी एक सिलाई लगाएं। ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर हम इसका जो शोल्डर है शोल्डर पे सिलाई लगाएंगे और शोल्डर की सिलाई लगाने के बाद हम इसमें लगाएंगे बाजू। तो फ्रेंड्स ये देखिए साइड की सिलाई लगा ली है और इस जगह जो मार्जिन था उसको भी अंदर की तरफ फोल्ड करके मैंने इसको गुम कर दिया है। अब फ्रेंड्स ये देखिए इसकी बाजू है, बाजू का अस्तर मैंने इस पर अटैच कर लिया है और आगे से ज़रा सा इसको मैंने फोल्ड करा है। फोल्ड करने के बाद ये इस तरह से अंदर की तरफ जाएगा और इस जगह हो जाएगी तुरपाई। अब इसको दोस्तों इस तरह से आपको फोल्ड करना है, ये देखिए ये इसको इतना फोल्ड करें इधर से, इसको इतना फोल्ड करें इधर से, और जो भी आपकी बाजू की गोलाई है, आप इस ब्लाउज़ की जो बाजू की जो गोलाई है फ्रेंड्स वो है नौ इंच। तो आपको करना क्या है, इस तरह से इसको रखना है और नौ इंच पे आपको लगाना है निशान, या, यानी कि साढ़े चार इंच पर इस तरह से सेंटर से पकड़ें और ये देखिए साढ़े चार पे आपको एक निशान लगा लें ये वाला। और इस जगह आप बाजू को ऐसे रखें। बाजू लगाने का बिल्कुल आसान तरीका है। इसमें देखिए आगे की तरफ आर, ये आर्म होल है, तो यानी कि ये जो बाजू इस इधर भी आर्म होल की कटिंग है, इस ये बाजू इसमें ही लगेगी। आपको इसको आधा इंच ऊपर निकाल लेना इस तरीके से। और इस सिलाई को देखिए सिलाई किस जगह पे आ रही है, ये सिलाई आपकी इस जगह पे फिट आ रही है, तो यानी कि ये जो है इस तरह से सिलाई आपकी लगेगी। तो फ्रेंड्स इस सिलाई को पहले आप इस तरह से फोल्ड करें और इसको सीधा के सीधा इसको मिलाते हुए ये सिलाई इस तरह से आपको लगा लेनी है। और इसी तरीके से दोस्तों ये जो दूसरी बाजू है, दूसरी बाजू में भी आपको इसको ज़रा सा इस तरह से फोल्ड करना है ऐसे। और फोल्ड करने के बाद आपको ये जो सिलाई है इस तरीके से इधर से साढ़े चार इंच नापते हुए जो भी आपका आर्म होल के निशान आ रहा है उस पर सिलाई लगा लें। तो सिलाई लगाता हूँ पहले दोस्तों, फिर मैं बताऊँगा आपको बाजू कैसे लगाई जाती है। फ्रेंड्स सिलाई लगा ली है मैंने। अब करना क्या है, आपको इन दोनों पॉइंट को उठाना है, इस वाले फ्रंट को और इस वाले फ्रंट को, और आपको ये जो सेंटर है इस सेंटर को इसके साथ मिला लेना है। ये देखें ये जो सिलाई का पॉइंट है और इस पॉइंट को आपस में मिलाएं और इस जगह से आपको सिलाई की करनी है शुरुआत। और ये इस तरह से बाजू को नीचे रखना है और इसका ब्लाउज़ को रखना है ऊपर। ये सिलाई कैसे लगेगा ये मैं आपको बताता हूँ।
ये जो मार्जिन है फ्रेंड्स, इस मार्जिन को आप इस तरह से फोल्ड कर लें और नीचे वाले मार्जिन को इस तरह से फोल्ड करें। फ्रेंड्स ये देखिए एक पार्ट में मैंने बाजू लगा ली है। ये जो इसका आगे वाला कपड़ा है ये आगे से इस तरह से फोल्ड हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगी तुरपाई। इस तरह से दोस्तों बाजू लगाने के बाद आपको मैं थोड़ा सा अंदर से दिखा देता हूँ। ये चैन वाले तरफ मैंने इसमें लगाई है। ये जो मार्जिन है इसको मैंने अंदर की तरफ से फोल्ड किया है क्योंकि इस जगह इसमें हो जाएगी तुरपाई। और फ्रेंड्स जिस तरह से ये मैंने बाजू लगाई है सेम इसी तरीके से अब आपको दूसरी तरफ भी बाजू लगा लेनी है। और बाजू लगाने के बाद दोस्तों इसमें सिर्फ एक काम रह जाएगा, वो रह जाएगा डोरी का, क्योंकि गला बहुत डीप है, इसमें डोरी लगानी ज़रूरी है। तो दोस्तों डोरी कैसे लगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले हम इस बाजू को लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए दोनों बाजू हमने लगा ली है। ये इसका फ्रंट लुक है और ये इसका बैक आपको लुक इसका दिख रहा होगा। अब फ्रेंड्स इसमें देखिए ये जो जगह आपको दिख रही है इस जगह हो जाएगी तुरपाई, बाजू में आगे तुरपाई हो जाएगी, गले में इसमें तुरपाई की ज़रूरत नहीं है। इसमें हम थोड़े एक स्टेप्स लगाएंगे वो ब्रा को कवर करने के लिए। अब फ्रेंड्स इसमें डोरी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि गला बहुत ज़्यादा डीप है। तो डोरी के लिए या तो आप रेड कलर की डोरी लगा सकते हो या फिर आप इसमें गोल्डन कपड़े की डोरी लगा सकते हो, या फिर जैसे ये देखिए मार्केट में इस तरह से रेडीमेड डोरी आती है उसको भी आप लगा सकते हो। डोरी लगाना बिल्कुल आसान है। डोरी को बस आपको इसके नीचे इस तरह से रखना है और यहाँ पर इस तरह से टाँका लगाना है, डोरी आपकी लग जाएगी। तो दोस्तों एक इसमें अच्छा लुक देने के लिए डोरी के अलावा डोरी के आगे इसमें ये देखिए दोस्तों इस तरह से हैवी लटकन आते हैं। इस लटकन को आपको डोरी के आगे लगाना है, इससे बहुत इसका एक अच्छा लुक आ जाएगा दोस्तों। बट इसके अंदर मैं जो डोरी लगाऊंगा वो लगाऊंगा मैं गोल्डन कपड़े की, क्योंकि कस्टमर की डिमांड है कि भैया गोल्डन कपड़े की डोरी लगानी है। तो दोस्तों डोरी लगाते ही ये ब्लाउज़ कंप्लीट हो जाएगा। अब फ्रेंड्स ये था आज की video में आपको मैंने शॉर्टकट तरीके से बताने की कोशिश की है कि किस तरह से Dulhan ka blouse हम बना सकते हैं, जिसमें मैंने pad भी लगाए हैं, चैन भी लगाए हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको आज की वीडियो काफ़ी हद तक पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.